दोस्तों, क्या आप भी अपने अनचाहे बालों को हटाने के लिए सेविंग करते हैं या फिर वैक्स करते हैं? लेकिन दोस्तों, ये काफ़ी पेनफुल होता है और इससे एलर्जी भी हो सकती है। तो आज मैं आपको अपने अनचाहे बालों को हमेशा के लिए हटाने के लिए मैं आपको एक घरेलू नुस्खा बताऊंगी, बिल्कुल नेचुरल तरीका, जिससे कि आपके अनचाहे बाल आराम से हट जाएगा और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। बिल्कुल नेचुरल तरीका बताऊंगी और रिजल्ट आपको एक बार में ही देखेगा। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। दोस्तों, आपके अनचाहे बाल चाहे चेहरे पर हो या फिर अपर लिप पर हो या फिर हाथ में हो, पैर में हो, कहीं पर भी हो, आप अपने अनचाहे बालों को हटा सकते हैं इस घरेलू नुस्खे से। तो नुस्खा तैयार करने के लिए आपको एक बड़ा चम्मच डालना है पानी और एक बड़ा चम्मच आपको डालना है दूध। अब इसके बाद में इसमें हमें डालना है आधा चम्मच चीनी, यानी कि शुगर, ठीक है ना। अब इसमें मैंने यहाँ पे आधा चम्मच शुगर डाल दिया है। ये दोस्तों जो शुगर होता है जी, चीनी होता है, ये क्या करता है, हमारी डेड स्किन को रिमूव करता है और अनचाहे बालों को निकालने में बहुत तेज़ी से ये मदद करता है। जो मैं ये नुस्खा आपको बताने जा रही हूँ अनचाहे बालों को निकालने के लिए, ये क्या करेगा, आपके अनचाहे बालों को भी रिमूव करेगा हमेशा के लिए। और फिर क्या होगा, इससे आपके चेहरे की चमक भी आएगी, यानी कि त्वचा में चमक आएगी, त्वचा में ग्लो आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दूध उबल चुका है, इसमें एक उबाल आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, इस दूध को डाल देंगे एक कटोरी में और अब इसमें हम डालेंगे नारियल का तेल। गर्म दूध में ही हमें नारियल का तेल डालना है। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं ठंडा मौसम है, सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो चुका है, तो इसमें जो ये नारियल का तेल होता है ये जम जाता है। तो आप क्या करें, इस तरीके से एक छोटा चम्मच भर करके इसमें नारियल का तेल डाल दें। जो ये नारियल का तेल होता है ये हमारी त्वचा पर मॉइस्चराइजिंग लाता है और हमारी त्वचा को मिनरल्स और विटामिन देता है और साथ ही साथ अनचाहे बालों को भी निकालेगा। अब इसके बाद में हमें डालना है इसमें बेसन। बेसन हम इसमें ऐड करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने दो चम्मच बेसन डाल दिया है और हमें कम लगेगा तो हम इसमें और भी ऐड करेंगे। तो क्या करेंगे, इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें आपको गुठलियां नहीं रहने देना है, यानी कि लम्स ना रहे, अच्छे से मिलाइए। अब आप देख सकते हैं अभी ये पेस्ट पतला है, तो हम क्या करेंगे, इसमें और बेसन ऐड कर देंगे और इसका ये देखिए एक थिक पेस्ट हम तैयार करेंगे। दोस्तों, इस नुस्खे को जैसे ही आप इस्तेमाल करेंगे, एक इस्तेमाल में ही आपके अनचाहे बालों से आपको छुटकारा मिलेगा, यानी कि आपको इसका रिजल्ट दिखेगा। अब आप देख सकते हैं इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब ये हमारा जो पैक है अनचाहे बालों को हटाने के लिए तैयार हो चुका है। तो चलिए अब मैं आपको अपने हाथों में लगा करके दिखाती हूँ। ये जो पैक है इसको आप चाहें तो हाथ में, पैर में, अंडर आर्म्स में, चेहरे पर, कहीं पर भी, अपर लिप पर, कहीं पर भी इसको इस्तेमाल कर सकते हो। इससे क्या होगा, आपके अनचाहे बालों से आपको छुटकारा मिल जाएगा, क्योंकि बिल्कुल नेचुरल तरीका और घरेलू तरीका मैं आपको बता रही हूँ, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है।
तो आपको करना क्या है, आपको इस पेस्ट को लगा लेना है एक मोटा परत और लगा करके इसे करीबन आप 20 मिनट के लिए छोड़ दीजिए ताकि ये हल्का सा ड्राई हो सके, ठीक है ना, यानी कि हल्का सा ये सूख जाए। जब ये ड्राई होगा तभी आपके अनचाहे बालों से ये छुटकारा दिलाएगा। दोस्तों इसमें जो मैंने चीनी यूज किया है, दूध यूज किया है, ये क्या करेगा, आपके चेहरे पर फेयरनेस लाएगा और डेड स्किन को भी रिमूव करेगा, आपकी त्वचा में चमक आ जाएगी। अब आप देखना यहाँ पे 20 मिनट के बाद में, अभी ये थोड़ा गीला है, आप इस तरीके से हटाएंगे तो ये इस तरीके से निकलेगा। ये देखिए अभी ये थोड़ा गीला है, मैं 20 मिनट नहीं रुकी हूँ, आप 20 मिनट रुकने के बाद में ही इसको हटाएं। 20 मिनट के बाद में आपको क्या करना है, इस तरीके से इसको स्क्रब करिए, यानी कि इसे मसाज करिए और मसाज करते हुए आप इसको निकालिए। इस ये देखिए जब आप इस तरीके से 20 मिनट के बाद में करेंगे तो ये इस तरीके से निकलेगा। ये देखिए तो बालों की ठीक अपोजिट साइड से इसको आपको रगड़ रगड़ के इसको निकालना है, बिल्कुल हल्के हाथों से इसको आपको रगड़ना है, ठीक है ना, हल्के हाथों से रिमूव करना है। तो आप देख सकते हैं जैसे कि ये आटा की जो बत्ती निकली है, इसी बत्ती में आपके जो अनचाहे बाल है बिल्कुल निकल जाएंगे। आपके अपर लिप के, आपके चेहरे के रुए, वो सारे आपके एक बार में ही निकल जाएंगे। हाथ पैरों के बाल भी आपके निकल जाएंगे। और ये जो ऐसा नुस्खा है दोस्तों, नेचुरल नुस्खा है, ये आपके कहीं पर भी बाल हो, शरीर में कहीं पर भी आपके अनचाहे बाल है, उसको आप हमेशा के लिए रिमूव कर सकते हैं और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, दोबारा से आपके बाल भी नहीं आएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ये इसको, इसको यानी कि इस पेस्ट को निकाल दिया है और बत्ती बन के सारा निकल चुका है। और आप देख सकते हैं जो हाथों में छोटे छोटे रुए टाइप हो जाते हैं वो मेरे निकल चुके हैं। और इसको अब मैं क्या करूंगी, धो लूंगी पानी से अच्छे से। और आपको इसमें कोई भी मॉइस्चराइजिंग क्रीम लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और आप देख सकते हैं ये जो बत्ती है इसमें छोटे छोटे रुए भी निकल चुके हैं, पता नहीं कैमरे में आपको दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। ये देखिए वीडियो में पता नहीं दिख रहा है, दिख रहा है कैमरा मेरा कैप्चर कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। और आप मेरे हाथों को भी देख सकते हैं, बाल भी रिमूव हो चुका है और प्लस मेरी जो त्वचा है हाथों की वो भी बिल्कुल ग्लो करने लगी है, खूबसूरती आ गई है। आप देखिए मेरे हाथों का गोरापन, यानी कि आपके डेड स्किन को रिमूव करेगा और आपके हाथों पैरों का जो ब्लैकनेस हो जाता है, जो डार्क हो, डार्क सर्कल हो जाता है, वो भी आपका निकाल देगा, यानी कि दाग धब्बे हो जाते हैं वो आपका रिमूव हो जाएगा। तो अनचाहे बाल भी निकलेंगे और आपके हाथ पैर भी खूबसूरत गोरे हो जाएंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें दोस्तों, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब।